नमस्कार दोस्तों आप डॉक्टर निगम्स होपेथी चैनल में हैं और हम लोग लाइफ स्टाइल के बारे में कई वीडियो में बात कर रहे हैं कर चुके हैं और आगे करेंगे आज इस चैनल में हम लोग बात करने जा रहे हैं 45 प्लस लोगों के लिए कुछ आसन की है रिमेंबर योग के कई अंग होते हैं आठ अंग होते हैं प्रणायाम के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं आज 45 प्लस लोगों के लिए आसन की बात करेंगे, अगर आपको इन वीडियो में शेर करी हुई information पसंदा रही है, informative लग रही है, और आप इसको अपना रहे हैं, इन lifestyle changes को अपना रहे हैं, तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और शेर करें, और हाँ, bell चैनल और हाँ, bell आइकन को दबाना बिलकुल न भूले, आज मेरे साथ इस वीडियो में space share कर रहे हैं, रामकंट, रामकंट बहुत पुराने कानपूर के नाई है, हमारे कानपूर में घरीतन नवों की, ये गंगापारी नवों हैं, और इनको मैंने ट्रेन किया है, अपने हिसाब कानपूर में एक आदत रही है, लोग हाईजीन को फॉलो नहीं करते हैं, आप देखेंगे, ये एप्रिन पैने दिखाई देंगे, और मैं आप से ये गुजारिश करूँगा, कि आपके घर में जो भी फिजियो थरेपिस्ट आए, उसको आप एप्रिन पैनाएं, उसको मु करके काम करेंगे, क्योंकि अब समय ऐसा आगया है कि आपको अपनी पर्सनल स्पेस में हेल्थ का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, तो अब हम लोग एक्सेस जो करेंगे, वो 45 प्लस लोगों के लिए कुछ आसन है, जो अगेन आपको अपने घर पे ही करने है, अपने बेड होता है, एसी का जो फैन हो वो लो में हो, एसी का टेंपरेचर 24 हो, अगर हो सके तो एयर फिल्टर लगा ले, रूम एरी होना चाहिए, उसमें खुब सारी लाइट आ रही हो, क्योंकि लाइट हमारे ब्रेन को एक्टिवेट करती है, तो ब्रेन एक्टिव होगा, और आप हम देखिए, प्रानायाम से बोडी वर्म अप नहीं होती है, वर्म अप करने का सभसे बढ़िया तरीका यह होता है, कि आप अपने जगे स्पोर्ट रंदिंग करें, अगर आप 50 के उपर हैं, तो 50 काउंट स्पोर्ट रंदिंग कर लीजे, बोडी वर्म अप हो जाएगी, तो अब मैं सीधे exercise पे जा रहा हूं सबसे पहले body को stretch करना है आपकी body straight होने कि रामकंट देखे मेरे body straight है कि नहीं है क्या मैं सीधा हूँ बिल्कुर सीधा हूँ देखे पहर सीधा करिए जाकर की सीधा करिए आप चेक कर लिजे और अपने assistant से कहिए कि आप straight line में है कि नहीं है आईए सामने आईए रामकंट बैठे लिए और अब आप यह देखेंगे कि यह मुझे stretch कर रहा है एक दो तीन चार पांच छह साथ आट नव दस छोड़िजे एक दो तीन चार पांच छह साथ आट नॵ दस छोड़िजे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, साथ, आठ, नो, तस, तीन बार मैं तीन बार करके दिखा रहा हूँ वैसे इसको कम से कम छह बार आपको करना है छह बार का एक सेट बनाएंगे आप अब हम अर्ध नौकासन करेंगे यानि कि हाफ बोट बन जाएंगे प्लस, प्लस, जितना आप सो विज़ा से उठ सकें जहां तक आपकी स्पाइन एलाओ करें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस छोड़ेजे, प्लस, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौदस ये अधो भाग का, यानि कि फ्रंट साइड का अर्ध नौकासन था आप पाश भाग का अर्ध नौकासन करेंगे यानि कि पोस्टिरिय अर्व का, पीछले भाग का आप पकड़ लिए हमें ये मुझे पकड़ा हुए जिससे कि मैं इधर उधर ना भाग सकूँ पायर पर देखी मेरे तो मैं पायर इफाई हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौदस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौदस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौदस चलिए साब आगे और पीछे की तो मैं नौका बन गया है अब पूरी नौका बनने का वक्त आगया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौदस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौदस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस नौकासन हो गया अब हम अगे बढ़ते हैं और अब हम बनेंगे चिल्या आईए नौक नौक के बाद चिल्या बना जाए चिल्या बनने के लिए पहले हाथ को मैंने अपने चिन की नीचे रखा फिर जैसे चिल्या डैने पहलाती है मैंने अपने पंक यूँ पहलाए बस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस पंक समेट लिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस चिडिया बनने के बाद मैं अर्थ भुजंगासन करूँगा अर्थ भुजंगासन मतलब वह आधा साथ बनते हैं साथ जब पूरा फन ना उठाए, आधा उठाए अपने दोनों हाथों को अपने कंदे के नीचे है यानि कि जो निपल्स होते हैं उसकी लेविल पर रखा, सीधा रखा चिन को आगे ले आए, जितना आगे एक्स्टेंड कर सके और सांस लेते हुए अपने एक्सिस्टेंड से कहा कि देखो भई पैर ना भागने पाए, पैर सीधे रखिए जोर इस समय यहाँ पर पढ़ना चाहिए सांस खीचते हुए अपने कुपर उठाएए आसनों में यह बहुत बड़ी खासियत होती है जब भी आप एक्स्टेंड करेंगे अपनी बॉडी को बाहर ले जाएंगे तो सांस खीच रहे होंगे है अब नौक आसन के बाद धन रासन करते हैं पहले चुकि मेरे घुतनों में दर्द है इसलिए पहले आदा धन में अरसन करके दिखाता हूँ वो भी दो पार्ट में है चलिए भाई रामकंट पैर को पीछे लाईए जहां तक आराम से चला जाए ले आईए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस रामकंट क्या करते हैं जब मैं दस तक गिंती गिंता हूँ यह धीमे धीमे अंदर तक लेते चले जाते हैं यह एक अच्छे एसिस्टेंट की निशानी होती है मिना आपको परशान करे हुए आपकी मस्ल्स को स्ट्रेश करता जाता है एक बार फिर से करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस एक बार फिर से करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस अब इस धनुष को प्रतेंचा पर चलाएंगे यानि कि धनुष को अब उसकी धार चलाएंगे छोड़ दीजे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस कभी कभी मसल्स में क्रैम पा जाता है तो आप अपने एस्सिंट से कह सकते हैं इसको दबाने को ज़रा मसल दबा दीज़े नीचे चलिए दूसरी तरफ आजाएगे ज्यादर नहीं करिए कर दर्द है इसमा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस चलिए धार पर चड़ाईए छोड़ दीज़े छोड़ दीज़े एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस दर्द है पूरा नहीं कर सकते हैं मत करिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस पैड़ दबा दीज़े रहा अब समया गया है पूरा साब बनने का पून भुजंग आसन पैर मेलाईए पकड़ लीजे का एक दो तीन चार पांच रादा नौड़ा यह एल्बोस को शरीर के पास रहना है चिपका रहना है नाट पहले जमीन पर लगाएं पिर चिन को जितना आगे चाहें उतना आगे ले जाएं और गहरी सांस खीशते हुए शरीर को फ्लोर से अटाएं साब तो बन गए अब दो जानवरों का खेल देखते हैं बिल्ली का और कैमिल का ये बंदे कैमल से एक बंदे कैमल से एक ये बंदे कैमल आएं पाफ है ताफ नाउज़त ट्रैप एक दो ती चार अज़ आज नाउज़त चलिए अच्छेर बन जाते हैं एक इसके बाद लेड जाएं और अपने एसिस्टिंट से कहें कि एक बार बजन को दबा दे जिससे जो मसल्स तौन में आगी थी और रिलाक्स हो जाएं फ्रंट की बॉड़ी की एक साइज शुरू करने से पहले यह देख लिजिए कि आपका एलाइन्मेंट सीधा है कि नहीं यह देखो भाईर आपकर ठीक है कपड़ों को ठीक से रखना बहुत जरूरी है नहीं तो दर्द होने लगता है ठीक चलिया सबसे पहले आपको जो एक्सराइज कर दी है वो लेक्स की और लोर एप्स की करनी है लेक्स को तीन पार्त तो उठाना है उतना ही करिए जितना आप आराम से कर सकते हैं इसको ऐसे भी कर सकते हैं ऐसे गे कर सकते हैं, ऐसे प्रफर करता हूं करना, यह पंदरा डिगरी पो उठाया है एक दो, तीन, चार, पाँच, छह, साथ, आठ, नौ, दस, एक, मिनिममम छह का एक सेट होना चाहिए, लेकिन मैं तीन करके दिखा रहा हूं आपको, तो, तीन, चार, पाँच, छह, साथ, आठ, करें, लेकिन पाँच या छह ब्रफ से ज्यादा का नहीं होना चाहिए, 30 डिगरी के बाद 45 डिगरी पे जाना है, इसके बाद आपको 90 डिगरी पे रिलेक्स को ले जाना है, रामपट, कड़े होई है, छोड़ लिए, छोड़ लिए, उत नहीं करें, जितना आपकी बाड़ी अलाउ करती है, एंथूजियस्टिकली ज्यादा करेंगे, तो आप हमेशा अपने कुछ दर्थ पहुंचाएंगे और चोट पहुंचाएंगे, अब आपको पहन बुक्त आसन कर रहा है, एक पहर को सीधे रखें, तो इसको दिवार की तरफ ले जाएंगे, दूसरे पहर को आगे लाना है, आईए हराफगट, आराम से जितना ले जा सकेंगे, फिरते करिए, अब ये पूरा आसन कर रहा हूं मैं, है, एक तो ती चार बाचे साथ आगे हूं, दूसरी तरफ आए है, अब simple abdominal exercise करनी है, जिनको crunches कहते हैं, इसको करने के दो तरीके हैं, अगर आपकी गर्दन में दर्द होता है, तो आपको free exercise नहीं करनी है, ये free exercise है, तब आपको ऐसे exercise कर दी है, ऐसे, तो आपकी गर्दन बची रहेगी, लेकिन चुकर मिझे गर्दन में दर्द नहीं है, तो मैं अपने साथ से exercise कर रहा हूं, ये एक बार में एक सेट दस exercise का होना चाहिए, अब आपने बहुत मेनद कर ली, अब relaxation का time, आपको सीधा स्ट्रेट स्ट्रेश करें, पैर ऐसे ही रहेंती, तो बैसे research करें, एक तो एक री चाह्ट पाच्छो सफा आप नाइब अब आदस, इदी फिलतर है, हए इस एक्साइज के बाद आपको और रिलाक्सेशन करना है नॉर्मली लोग शावासन बताते हैं बट मैं नहीं चाहता हूँ कि आप शावासन करें मैं चाहता हूँ कि आप ब्रीधिंग एक्षाइज करें जैसा कि मैंने आपको बताया था पेट पे हांथ रखें हाथ पैर को रिलाक्स कर दें जब आप गहरी सांस लेंगे तो पेट बाहर जाएगा क्योंकि मुझे ब्रीधिंग पैटर्ण आता है तो मैं अब यही ब्रीधिंग पैटर्ण शावासन में करूँगा अब मैं शावासन में जा रहा हूँ हाथ पैर को रिलाक्स कर लें जैसे आपका सिर जिस तरफ और पर डेबल फील करतें उस तरफ कर लें आगबद कर लें गहरी सास लें और छोड़ें मन में जो भाव आ रहा है उनको आने दे जाने दे यह मानने कि आपकी बॉड़ी अप शव है इसमें कोई हरकत नहीं है आपका मन भी शव है इसमें कोई भाव नहीं है जो इमोशन्स आ रहे हैं उनको निर भाव बिना किसी भाव के उनको देखें द्रश्टा भाव से देखें और आने जाने दें आपका रहे बुड़ी ओड़ी ओव पने देखें जो उनको देखें दो आपका रहे हैं प्रश्टा ओड़ी ओड़ी ओन सीए जो दो अज़्स persa लेवाव जो आपका देखें चेंज़ झाल झाल